नमस्कार मैं नाजमिन खान आप देख रहे हैं SPN 9 News जिस तरीके से सनिवार सुभा बीजेपी देवेंद्र पनवीस ने सीम पद की शपत ली उस सपत लेने के बाद जो मोहौल गरमाया है जिस तरीके सबी पार्टी में भुचाल आ गया सबी पार्टी के नेता विधायक सभी कुछ ना कुछ कहते हुए नजर आ रहे थे किस तरीके से बीजेपी ने रातो रात किसी को कानो कान खबर तक नहीं होने दी और अपनी सरकार म पहारास में बनाने का दावा भी कर दिया आपको बता दें कि इसी के साथ साथ राज्यपाल पर भी निशाना साधा जा रहा है कि किस तरीके से रातो रात रात राश्पृती साशन को हटाया गया और उसके बाद सुबा आठ बजे दिवेंद्र पंडवीस ने सीम पत की शपत यह कैसे हो सकता है किसी को खबर तक नहीं हुई कुछ नेता कुछ बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि ना तो शोर हुआ ना बैंट बाजार लेके आए ना कुछ ऐसा सब कुछ फिक्स था किस तरीके से यह गेम खेला गया कि वहां पर दिवेंद्र पंडवीस ने सीम पत की कामने आए हैं उन्होंने भी बीजेपी पर तंजिकसा है और दिवेंद्र पंडवीस के सपत ग्रहन को लेकर काफी कुछ बोलते हुए नजर आए आपको बता दें अखिलेश यादव ने यहां अपने बयान में यह कहा है कि महरास्ट में जिस तरीके से यह देखा जा रहा ह है पलट फेर देखा जा रहा है इसे देखकर यह लग रहा है जो उन्होंने बोला है कि जिसका गवर्ना होगा उसी की सरकार तै होगी आपको बता दें यहां पर अखिलेश यादव बीजेपी पर और बीजेपी के देवेंद्र फंडवीस पर तंज कस्ते हुए नजर आ रह रही हिया है यहां सावत तौर पर उनका कहने का मदलब था राजवि बीजेपी के साथ मिले हुए थे और किस तरीके से रात और रात जो यह खेल खेला गया है जिस तरीके से ये सारा मामला सामने आया है उसे देखकर यही साबित होता है कि अखिलेश यादव भी कहीं ना कहीं इस घमासान को देखते हुए ये जो सामने आया है शपत ग्रहन को लेकर वो कहीं ना कहीं वो भी चौके हुए है उनको भी लगी रहा था कि महरास्ट में सिफ सेना ही अपने आपको साबित कर पाएगी उद्दर ठाक ने ही सीम पत की शपत ग्रेंड कर पाएगे क्योंकि जिस तरीके से चल रहा था कि पहले बीजेपी के साथ सिर्फ से ना गडबंधन करने को तयार थी आपको बता दें कहा जा रहा था कि बीजेपी को 105 सीटे मिली थी सिर्फ से ना को 56 और कॉंग्रेस को 44 सीटे मिली थी वहीं बीजेपी और सिर्फ से ना गडबंधन करके 145 सीटे लेकर आ रहे तो बहुमत साबित करने के लिए तयार थे लेकिन सिर्फ से ना ने बीजेपी के सामने 50-50 फॉर्मुले का दावा रखा था जिसे देखके हुए यहां पर सामने य 30 साल पुरानी दोस्ती तूटती हुई नजर आई वहीं पर एंसीपी कॉंग्रेस और सिर्फ सेना काफी टाइम से लगे हुए थे कि वह एक साथ आ जाएं कभी एंसीपी मानने को तयार नहीं थी तो कभी कॉंग्रेस की सोनिया गांधी मानने को तयार नहीं थी उसके बाद सब फाइनल हो चुका था एंसी-पी कॉंग्रेस स सेना सब तै हो चुका था किसका सीं होगा किसे प्योंगे सबali हो चुका था शुकरवार रात लेकिन शनिवार की सुबानी को मिला वह बहुत ही चौकए वाला था जिसको लेकर ब backgrounds यह दम चौक गई थी जिसको लेकर अखिलेश यादम ने भी अपना यहां पर बयान दिया उनका बयान यह था कि किस तरीके से देवेंद्र पंडवीज ने छल किया है राज़िपाल ने छल किया है बीजेपी ने दूसरी पाटियों के साथ चल किया अजीत पवार ने चल किया सुबा आठ बजे शपतली उसको देखते हुए अखिलेश यादम ने कहा है कि जिसके गवर्नर होगे उसी के सरकार बनेगी यह एक बड़ा मुद्दा है जिस तरीके से अखिलेश यादम ने यहां पर अपने बयान में कहा है अब यह देखना होगा कि आज सुनवाई होनी इस सुनवाई में यही नतीजा निकलता है कि दिवेंद्र 25 और राजपाल से मुलाकात हुई उसका वैवारिक सबूत देना है अब इस सुनवाई को कल तक के लिए टाल दिया गया है अब यह देखना होगा कि कल सुनवाई में क्या नतीजा निकलता है अभी दीजे मुझे इजाज़त बाती की ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रही एस पेन नाइन निउस के साथ